टेक वन। तो दोस्तों आपका स्वागत है इस वीडियो में। इसके अंदर मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। जो गवर्नमेंट ने हमारी gst की लेट फीस थी जो माफ़ की है, तो आपको निल रिटर्न्स कैसे फाइल करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाए कि कैसे करना है क्या करना है, लेकिन मुझे कुछ प्रॉपर नहीं लगा, इसलिए मैं खुद एक वीडियो आपके लिए भी बना रहा हूँ। मैंने मेरा लेट फीस मतलब पिछले साल मतलब 2017 नवंबर में मैंने gst लिया था, तो मैंने नवंबर का लेट फीस पे किया था समथिंग 4500 या 250 रुपीज़ समथिंग, तो बहुत ज़्यादा था। और मेरा लेट फीस आज तक का अगर आप हिसाब करोगे तो अबोव फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड हो रहा था। तो गवर्नमेंट ने ये सारा लेट फीस माफ़ कर दिया है, तो अच्छी बात है कि आप निल रिटर्न्स फाइल कर सकते हो। और गवर्नमेंट ने भी इसका दखल लिया कि लोगों ने GST नंबर यूज़ नहीं किया था और फिर भी उनको लेट फीस लगा, तो इसकी वजह से गवर्नमेंट ने फ़ीस माफ़ कर दिया है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको फाइल कैसे करना है आपका लेट फीस। तो आपको आपका लॉगिन करना है gst पोर्टल पे, आपके रिटर्न्स डैशबोर्ड के ऊपर जाना है और फाइल रिटर्न्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। बहुत ही ईजी स्टेप है दोस्तों। तो यहाँ पे अभी ये 2018-19 का फाइनेंशियल ईयर है, तो ये जो जनवरी मंथ है ये 2019 का जनवरी है, तो आपको चूज़ करना है 2017-18, मतलब मेरा 17-18 से। तो आप यहाँ पे देख सकते हो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। तो नवंबर का मैंने लेट फीस पे किया था, दिसंबर का नहीं किया था। और आप देख सकते हो कितना, मतलब नवंबर टू नवंबर 2017 से 2018 तक मेरा बहुत लेट फीस हो गया था। तो अभी मैं लास्ट ईयर की जनवरी का आपको दिखाता हूँ, मतलब मैंने फाइल किया है नील रिटर्न्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, स्टेटस मेरा फाइल है और इसका जो लास्ट डेट है ये दिखा रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च 2019, मतलब 2019 मार्च तक आप ये सारा आपका अकाउंट क्लियर कर सकते हो। उसके बाद फिर से पुराने रूल्स अप्लाई हो जाएंगे, लेट फीस वगैरह वो सारे, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैं फरवरी का आपको बताता हूँ कैसे फाइल करना है, बहुत ही ईजी है। मतलब मेरा फरवरी का आपका जो मन हो वो आप जल्दी से जल्दी कर दीजिए। और अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट में आपके प्रॉब्लम लिख के दे दीजिए, तो मैं आपका सोल्यूशन प्रोवाइड करने का ज़रूर ट्राई करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फरवरी के लिए भी डेट यही है, 31 मार्च 2019, 2019। तो यहाँ पे सिर्फ आपका G S T R three, हाँ वही G S T R three भी है, तो प्रिपेयर ऑनलाइन के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आप देख सकते हो ये ओपन हो जाएगा पोर्टल। तो ये जो यूज़र फ्रेंडली का ये उन्होंने नया फीचर्स कहा था, इसका सिर्फ ओके बोल दीजिए। और यहाँ पे आएगा, देखो पहला क्वेश्चन है do you want to file nil return, yes. और अगर आप नो करते हो तो आपने जो सेल किया है वो आपको डिटेल डालना पड़ता है, तो मैंने यस कर दिया है और यहाँ पे सिर्फ आपको नेक्स्ट करना है। तो कभी-कभी बाय डिफॉल्ट नो रहता है तो उसको आपको यस कर देना है और आप सिर्फ यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक कर दीजिए, टर्म्स एंड कंडीशन एग्री कर दीजिए और आपका नाम चूज़ कर लीजिए। और इसके बाद ई वी सी, मतलब ये भी मैं आपको बता दूँ, ये बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है। तो ई वी सी मतलब आपको, अ, ओ टी पी आता है मोबाइल के ऊपर और डिजिटल सिग्नेचर आपका होता है, तो वो कनेक्ट कर दीजिए और आप ये फाइल कर सकते हो विदाउट ओ टी पी। तो मेरा डिजिटल सिग्नेचर अभी मेरे पास नहीं है, मतलब है लेकिन मैं लाया नहीं हूँ ऑफिस पे, तो ओ टी पी से ही मैं सबमिट करूँगा। तो मुझे ओ टी पी आ गया है अभी। और आपके ईमेल के ऊपर भी आता है, अगर आपको प्रॉब्लम आता है, आपका अगर मोबाइल आपके पास नहीं है तो ईमेल के ऊपर भी आपको ओ टी पी आ जाएगा।
तो बहुत सारा इजी चीज़ है, लेकिन लोग बहुत इसको हार्ड बनाते हैं। तो मेरा ओटीपी मैं डालता हूँ अभी जो आया है मेरे को, और बस आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है और आपका फाइलिंग हो गया है। तो आपको कोई भी फाइन नहीं है गाइस, तो आप जल्दी से जल्दी आपका रिटर्न्स फाइल कर दीजिए। और मैं आपको इसका डेमो भी दिखा देता हूँ, हो गया है बोल के। तो मैं फिर से यहाँ से अभी डैशबोर्ड के ऊपर जाता हूँ और फरवरी मंथ का आपको दिखाता हूँ। तो मैं ये सारे मेरे अभी कंटिन्यू करूँगा, लेकिन एक वीडियो मैंने बना दिया क्योंकि लोग ऑनलाइन बहुत ही अजीबोगरीब चीज़ें बता रहे हैं, लेकिन प्रॉपर भी कोई बता नहीं रहा है। तो 2017-18 मैंने चूज़ कर लिया और अभी हमने फरवरी का पे किया है, तो मैं यहाँ पे सर्च कर दूंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो रिटर्न फाइल है। तो आपका बैंक अकाउंट के लिए भी, फ्यूचर पर्पज़ के लिए भी आप आपके रिटर्न्स दिखा सकते हो कि आपने सारे रिटर्न्स फाइल किए, नील भी हो तो भी चलता है, लेकिन आपने फाइल किए हुए हैं। नहीं तो आपका GST पोर्टल यूज़, मतलब आपका नंबर होके भी आप उसको प्रॉपरली यूज़ नहीं कर पा रहे थे कुछ दिन पहले, लेकिन गवर्नमेंट ने ये अच्छा डिसीजन लिया है बहुत सालों बाद, मतलब GST अप्लाई होने के बाद बहुत अच्छा डिसीजन लिया है। तो बस यही है, और आप खुद ही ट्राई करो, ऑनलाइन आपसे होता है तो कीजिए, और आपको कोई दिक्कत आता है तो आप कमेंट कर दीजिए, तो मैं आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व करने का ट्राई करूँगा। तो बहुत ही ईजी है और दैट्स इट गाइज. और अभी मैं आपको डेमो दिखाता हूँ कि जो नया वाला रूल, मतलब इन्होंने माफ़ किया है 2018 एंड तक का आई थिंक। तो अभी जनवरी का हम फाइल करते हैं, सर्च किया हमने 2019 का जो जनवरी उसका, तो जनवरी का डेट चेंज नहीं हुआ है क्योंकि उसका डेट वही है जो पहले रहते थे, ट्वेंटी, ट्वेंटी तारीख से पहले, मतलब 20 तारीख से पहले आपको फाइल करना रहता है सारा। तो यहाँ पे जनवरी 2019 का डेट वही दिखा रहा है, 20 फरवरी 2019। तो उससे पहले आप सारा हिसाब आपका क्लियर कर लीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं हमारे इंडिया में जिनको ये प्रॉब्लम हुआ है कि उन्होंने लेट फीस अप्लाई हुआ और उनको बहुत लेट पता चला कि लेट फीस है बोल के। तो मेरे साथ भी यही हुआ था कि मैंने अप्लाई किया, मतलब नवंबर में ऑब्टेन किया GST, और 2018 के सितंबर में मुझे पता चला था कि लेट फीस वगैरह सारा ऐसा सिस्टम है बोल के। तो thank you for watching guys, video को शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए, और पूरा वीडियो देखने के लिए thank you guys. I really appreciate जब आप लोग पूरा वीडियो देखते हो। Thank you for watching guys. Channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपना GST भर दीजिए। कट।